हेलो एवरीवन, चैनल के सारे सब्सक्राइबर्स को बहुत बहुत thank you, धन्यवाद, शुक्रिया। ये रेसिपी Chef pankaj की रेसिपी से इंस्पायर्ड होके बनाई है। Chef pankaj को भी बहुत बहुत thank you. Chef pankaj ने इस रेसिपी को बनाया था ब्रेड से और मैंने बनाया है घरों में रोज खाई जाने वाली गेहूं के आटे की रोटी से। ये रेसिपी ना देखने में पता लग रही है और ना खाने में पता लगती है कि ये रोटी से बनी हुई है। इस रेसिपी को बनाने के लिए ना ज़्यादा मेहनत लगती है और ना ज़्यादा सामान लगता है। आप इसको किसी फेस्टिवल में भी बना सकते हैं। इसका टेक्सचर भी बहुत अच्छा है। आप इसको गेहूं के रोटी का डोडा भी बोल सकते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने ठंडी रोटियां ली हैं। इन रोटियों को ग्राइंडर में बिना पानी डाले ड्राई पीस लेंगे। थोड़े से देसी घी में रोटियों को हल्का ब्राउन होने तक भून लेंगे। पैन में चीनी डालेंगे। चीनी को कैरामलाइज्ड करेंगे और जैसी हल्की ब्राउन होगी चीनी, गैस को बंद कर देंगे और उसको अच्छे से चलाएंगे। इस स्टेज पे इस पे डालेंगे दूध। जैसे ही दूध डालेंगे ये पूरा झाग से भर जाएगा और इसको कंटिन्यूस चलाते रहेंगे जब तक कि इसकी कंसिस्टेंसी और कलर कुछ इस तरीके से नहीं हो जाता। अब एक बर्तन में पिसी हुई रोटी ले लेंगे, नारियल का बूरा डालेंगे, किसी भी ब्रांड का milk powder डालेंगे, कोका पाउडर डालेंगे। इसी से कलर और फ्लेवर आएगा जो इसको अलग बनाता है। थोड़ा सा कॉफ़ी पाउडर भी डालेंगे। कोका पाउडर और कॉफ़ी पाउडर डाला है तो वनीला एसेंस भी डालेंगे। सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस बंद है, चीनी और दूध का मिक्सचर ठंडा हो गया है। अब इस स्टेज पर हम अपना जो ड्राई मिक्सचर है वो डाल देंगे और सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। सब चीज़ों को मिक्स करने के बाद ये कुछ इस तरीके का हो जाएगा। रोटी का दाना अभी हार्ड है। अब धीरे-धीरे हम इसमें दूध मिलाएंगे। गैस को लो फ्लेम पे ऑन कर लेंगे और धीरे-धीरे दूध मिलाते जाएंगे और हाथ से उसका टेक्सचर चेक करते जाएंगे। जब इसका टेक्सचर थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा तब हम दूध को डालना बंद कर देंगे। दूध डालने के बाद ये थोड़ा गीला हो गया है। इस पे अब हम शाइन के लिए थोड़ा सा देसी घी डालेंगे और फिर सबको एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। गैस को बंद कर देंगे और अब इस स्टेज पे हम इसका टेक्सचर चेक करके देखेंगे। थोड़ा सा पोर्शन हाथ में लेंगे और उसको उंगलियों के बीच में रगड़ के देखेंगे कि वो सॉफ्ट है कि नहीं है। अगर रोटी थोड़ी हार्ड लगे तो इस पे दूध थोड़ा और मिला लीजिएगा। पहले से ग्रीस करके एक कंटेनर रखा था, उसमें सारे मटेरियल को डाल देंगे। सब तरफ अच्छे से फैलाएंगे और उसको प्रेस करते जाएंगे कि कहीं भी थोड़ा सा गैप ना रह जाए और उसको फिर बाद में स्पैचुला की मदद से ऊपर से चिकना कर देंगे। बहुत अच्छे से देखिए ये अब हमने सेट कर दिया है और ये ऊपर से चिकना और कितना शाइनी हो गया है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा काजू बादाम और पिस्ता को शेव करके डालेंगे। आप चाहें तो काट के भी डाल लीजिएगा इसको। ड्राई फ्रूट्स अच्छे से चिपक जाएं इसलिए स्पैचुला की हेल्प से इसको सब तरफ अच्छे से प्रेस कर देंगे। फ्रिज में एक घंटे के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। बाहर निकालकर अपने पसंद के साइज़ और शेप में इसको काट लेंगे।
और देखिए कितने कम सामान में कितनी आसानी से इतनी बढ़िया स्वादिष्ट मिठाई बन गई। कोई इसको देख के कहेगा कि ये रोटी से बनी हुई मिठाई है। अगर आप किसी को नहीं बताएंगे तो ये कोई नहीं पहचान पाएगा। आप जब बताएंगे कि इतनी स्वादिष्ट मिठाई रोटी से बनी है तो सब आपसे इसकी रेसिपी पूछेंगे। फिर आप उन्हें बताइएगा कि ये रेसिपी मैंने Kitchen Rasila चैनल से सीखी और इसीलिए आप उनको शेयर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ऐसी ही बढ़िया और रेसिपी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।